Hello everyone, welcome to Study Shelter. दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम लोग SCERT science के क्लास सिक्स चैप्टर नंबर नाइन अर्थात जंतुओं में गति, इस चैप्टर को डिस्कस करने वाले हैं। और इस चैप्टर से रिलेटेड जो भी फैक्ट होंगे उन सभी को डिस्कस करने के बाद हम लोग जो है ट्वेंटी फाइव प्लस एमसीक्यू को भी लगाएंगे। तो ये वीडियो काफ़ी इंपॉर्टेंट होने वाला है उन लोगों के लिए जो बिहार शिक्षक बहाली का एग्जाम दे रहे हैं। इसके अलावा यह उन लोगों के लिए भी काफ़ी फ़ायदेमंद है जो कोई भी एग्जाम दे रहे हैं और उसमें साइंस के क्वेश्चन पूछे जाते हैं। तो आइए शुरू करते हैं इस सेशन को। अभी तक हम लोगों ने इन सारे चैप्टर को डिस्कस कर लिया था और आज हम लोग चैप्टर नाइन को डिस्कस करेंगे। लेकिन उसके पहले एक प्रश्न है जो चैप्टर एट से रिलेटेड है। प्रश्न यह है कि निम्नलिखित में कौन सा फूल का अंग नहीं है? ऑप्शन है पुष्पासन, बाह्य दलपुंज, पंखुड़ी या पुंकेसर। इसका सही आंसर आप कमेंट में दे सकते हैं और चाहे तो आप इस वीडियो से भी इसका आंसर जान सकते हैं। इस वीडियो में हम लोगों ने फूलों से जान पहचान के तहत ट्वेंटी प्लस एमसीक्यू को डिस्कस किया था, साथ ही इसके कॉन्सेप्ट को भी हम लोगों ने देखा था। आज का जो चैप्टर है वो चैप्टर नाइन जंतुओं में गति। इस चैप्टर में मेनली हम लोग जानेंगे कि जो जंतु होते हैं वो किस प्रकार जो है मूव करते हैं, उन उनमें गति किस प्रकार की होती है और उनका ये जो गति करने का तरीका है वो उसमें कौन-कौन से अंग जो है वो हेल्प करते हैं उनके। इन सारी चीज़ों को हम लोग देखेंगे। जैसे कि जो गाय है वो अपने पैर के थ्रू जो है चलती है, उसी तरीके से जो स्नेक है वो अपने संपूर्ण शरीर के तहत जो है रेंगता है। तो ये सारी चीज़ें इसमें बताई गई है। इसमें मानव का भी बताया गया है कि मानव गति कैसे करता है, लेकिन उसके पहले जो है एक ओवरव्यू भी मानवीय शारीरिक संरचना के बारे में दिया गया है, जिसमें हड्डियों के बारे में, जॉइंट्स के बारे में, वो भी जॉइंट्स के अलग-अलग जो टाइप्स होते हैं उनके बारे में डिटेल में यहाँ पे बताया गया है। साथ ही लिंग, लिंगामेंट क्या होता है, कार्टिलेज क्या होता है, वो सारी चीज़ें यहाँ बताई गई है। उसके बाद जो है जंतुओं में गति, ये सारे जंतुओं में गति किस प्रकार की होती है वो यहाँ पे डिस्कस किया गया है। तो ये सारी चीज़ों को हम लोग जो है आराम आराम से देखेंगे, काफ़ी अच्छे तरीके से जो है हम लोग डिस्कस करते हुए आगे बढ़ेंगे। अगर बात करें ह्यूमन स्केलेटन की, मानव कंकाल की, तो मानव कंकाल जो होता है वो हमारे शरीर का आंतरिक संरचना प्रदान करता है। जो भी मसल्स वगैरह होते हैं वो इन्हीं स्केलेटन के ऊपर जो है बेस होती है। और इनका जो कार्य है स्केलेटन का वो मेनली होता है हमें एक निश्चित आकार प्रदान करना। ठीक है, ह्यूमन का जो स्ट्रक्चर है वो सारा डिपेंड करता है स्केलेटन के ऊपर। इसके अलावा जो है जो हमारे सॉफ्ट पार्ट है, बॉडी पार्ट, उन बॉडी पार्ट को जो है ये सुरक्षा प्रदान करने का भी काम करता है। इसके अलावा पेशियों को जोड़ने के लिए एक आधार प्रदान करता है, जो मांसपेशियां होती हैं उन्हें, और श्वसन और पोषण में भी ये सहायता करता है। साथ ही आरबीसी के निर्माण में भी ये हेल्प करता है।
तो स्केलेटन के बहुत सारे काम हैं, उन सारे कामों में ये हेल्प करता है। तो हम लोग देखते हैं कि आखिर स्केलेटन बना कैसे होता है और क्या क्या चीज़ें इसमें होती है। तो देखिए स्केलेटन मेनली जो बना होता है वो हड्डियों का होता है और आपको मालूम होगा कि एक नॉर्मल जो मनुष्य होता है उसमें 206 हड्डियाँ होती है और जो नवजात शिशु होता है उसमें 300 हड्डियाँ होती है। तो मेनली तो स्केलेटन में हड्डियाँ होती है, लेकिन इन हड्डियों के अलावा जो कार्टिलेज है, उपास्थि है, टेंडन है, लिंगामेंट है, ये सारी चीज़ भी जो है वो स्केलेटन के निर्माण में हेल्प करते हैं। जो मानव का कुल वजन है उस वजन का बोला जाता है कि 20 परसेंट वजन जो है वो इस स्केलेटन का ही होता है। अच्छा, आप ये बता सकते हैं कि जो हमारे मानव शरीर का है उसका सबसे ज़्यादा पार्ट जो है वजन का वो क्या होता है? हम लोग एक वीडियो में डिस्कस किए थे जल के वीडियो में कि मानव शरीर का जो है वो 70 परसेंट पार्ट जो वजन होता है वो जल का होता है। और ये क्वेश्चन जो है हाल फिलहाल में बहुत सारे एग्जाम में भी पूछा गया। हाल फिलहाल में पटना हाई कोर्ट का जो एग्जाम हुआ था असिस्टेंट का, वहाँ पे भी ये क्वेश्चन पूछा गया था कि सबसे हमारा जो मानवीय शरीर होता है उसके वजन में सबसे अधिक किसका होता है, तो सर्वाधिक जल का होता है। और अगर कंकाल का या स्केलेटन की बात करें तो उसका हिस्सेदारी जो है ट्वेंटी परसेंट होता है। एक और फैक्ट जान लेते हैं कि ये हड्डियों का जो अध्ययन है उसे बोला जाता है ऑस्टियोलॉजी। तो ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि हड्डियों के अध्ययन को क्या बोला जाता है, ऑस्टियोलॉजी बोला जाता है। वहीं अगर बात करें हम लोग स्केलेटन की, स्केलेटन में कौन सा हड्डी कहाँ पे होता है और जो एग्जाम में पूछे जाते हैं उन सब की, तो यहाँ पे आप देखिएगा मेनली जो कलर किया हुआ है ये सारे जो है इम्पॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसे ये तो स्कल हो गया, ह्यूमन स्कल होता है और ह्यूमन स्कल के बाद मेन जो क्वेश्चन पूछा जाता है वो हैंड और लेग के जो बोन है उनसे रिलेटेड होता है। अगर हैंड में देखें तो ये जो पोर्शन है इसे ह्यूमरस बोला जाता है। जो आपका शोल्डर है, शोल्डर से एल्बो तक के बीच का जो हुआ वो ह्यूमरस हो गया। ह्यूमरस के बाद जो है यहाँ पे दो हड्डियाँ होती है, एक होता है रेडियस और दूसरा होता है एल्ना। इसके अलावा जो कलाई की हड्डी होती है उसे बोला जाता है कार्पल और ये जो हथेली है इसे बोला जाता है मेटाकार्पल। और ये फिंगर की जो हड्डियाँ उसे जो है बोला जाता है फैलकेलेंस। तो ये सारे जो है आपको ध्यान रखना, ये हैंड की है। और क्वेश्चन इसी टाइप से पूछ देता है कि निम्नलिखित में कौन सी हड्डी जो है वो हाथ में नहीं पाई जाती है, या उस टाइप का क्वेश्चन पूछ देता है। तो आपको याद रखना है कि ये सारे जो है humerus, radius ulna, radius ulna, carpal, ये मेनली जो है वो एग्जाम में पूछे जाते हैं और ये सारे हैंड से रिलेटेड है। वहीं अगर लेग में देखें तो फीमर ये जांघ की हड्डी होता है और सबसे मजबूत हड्डी जो है हमारे शरीर का इसी को बोला जाता है। सबसे लंबा हड्डी भी जो है वो यही होता है।
इसके अलावा टिबिया और फिबुला ये भी जो है लेग में पाया जाता है। जो नी है, नी के जो नीचे का पोर्शन है वहाँ पे टिबिया और फिबुला पाया जाता है। अच्छा, आप नी में जो है एक कैप टाइप का देखते हैं, ये कैप जो है वो होता है पेटेला, ठीक है, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। इसके बाद जो है यहाँ पे आप जो नीचे का पोर्शन होता है वो आपका टार्सल होता है और फिर एक मेटाटार्सल होता है। तो ये सारी चीज़ें ध्यान में रखने की है, आप इसे ज़रूर से ध्यान में रखें। अब बात करते हैं जॉइंट्स की। ये सारी जो हड्डियां हैं वो अलग अलग जॉइंट से लगे हुए होते हैं और उसी के बदौलत जो है हम लोग मुड़ पाते हैं। यहाँ पे बोला जा रहा है शरीर के अंग जहाँ पे मुड़ते हैं उस हिस्से को जॉइंट कहा जाता है। तो और इसी जॉइंट के तहत जो है हम लोग अपना मूवमेंट कर पाते हैं, ठीक है। तो वही बोला जा रहा है कि जहाँ दो अस्थियाँ एक दूसरे से मिलती है उसे जॉइंट कहा जाता है और जॉइंट को ही एक और नाम है संधि, ठीक है। संधि अथवा जोड़ जो है वो इसे बोला जाता है। और उसका एग्जाम्पल हो गया जैसे कंधा हो गया, कोहनी हो गया, कुल्हा हो गया, ये सारे जो है वो जॉइंट्स के एग्जाम्पल है। और ये करता क्या है, तो ये हमारे शरीर में जो है वो गति प्रदान, जो गति हम लोग करते हैं उसे सुलभ करने का काम करता है। ये आंतरिक जो है उसे आधार प्रदान करता है, ठीक है। तो इस टाइप का ये जॉइंट का कार्य होता है। लेकिन इन जॉइंट को भी जो है इसके नेचर के और यूजेज के आधार पे तीन पार्ट में बांटा गया है। एक है अचल जॉइंट, और दूसरा अर्धचल जॉइंट और तीसरा चल जोड़। तो आप नाम से ही समझ सकते हैं कि वैसा जो जॉइंट जो कि मूव नहीं कर सकता उसे इमूवेबल जॉइंट बोला जाता है। और जो अर्धजल अर्धचल जोड़ होता है, जॉइंट होता है, स्लाइटली मूवेबल होता है, वो ना के बराबर होता है, मतलब वो उससे ज़्यादा जो है इम्पैक्ट नहीं देखने को मिलता है, लेकिन वो हल्का मूव करता है। वहीं जो आपका मेन जो जॉइंट है, जो चल जॉइंट है, वो आपका होता है ब्रॉड रेंज ऑफ मोशन और इसी के कारण मेनली हम लोग जो है वो मूव कर पाते हैं। तो ये सारी चीज़ें जो हम लोग अब एक एक करके देखते हैं। देखिए, पहला जो बोला जा रहा है कि एक होता है हमारा कंधे की संधि अर्थात कंधे का जोड़, इसे अलग अलग नामों से जाना जाता है, जैसे उलूखल जोड़, ठीक है। उलूखल जोड़ के अलावा आप यहाँ देख सकते हैं एक बहुत ही कठिन नाम है कंदुक खलिका संधि। और इस टाइप का अगर नाम आपको एग्जाम में मिल जाए ना तो पक्का है कि आप जो है कंफ्यूज हो जाइएगा और आपको बहुत टफ लगेगा। लेकिन आपको साइंस का ये है खासकर बिहार बोर्ड वालों के लिए कि आपको इंग्लिश नाम भी ज़रूर याद रखना चाहिए। हिंदी आप नाम याद रखो ही रखो, लेकिन इंग्लिश का नाम अगर आप नाम याद नहीं रखते तो आपको जो है काफ़ी प्रॉब्लम हो सकता है, ठीक है। तो आप इनका नाम याद रखें, कंदुक खलका संधि, ये कहाँ पाई जाती है, कंधे में पाई जाती है। और कुल्हे की जो जोड़ है वहाँ पे ये जो ज्वाइंट पाया जाता है, इसे उलूखल ज्वाइंट भी बोला जाता है और इंग्लिश में इसे बोला जाता है बॉल एंड सॉकेट ज्वाइंट। और ये होता उस टाइप से है जैसे एक आप नारियल ले लो और नारियल के अंदर एक बॉल को आप घुमाओ या फिर एक बल्ब को घुमाओ, तो इस तरीके से जो आप इसे रोटेट करोगे तो उसी टाइप से ये रोटेट होता है। मतलब एक तो ये फिक्स होता है और ये जो पोर्शन है ये आपका मूव करते रहता है, ठीक है। आप अपने शोल्डर को चारों तरफ घुमा के देखिए, आपका वो पूरा मूव करता है। तो उसी टाइप का है कि एक पोर्शन यहाँ पे फिक्स होता है और दूसरा जो है वो पूरा मूव करते रहता है। जैसे क्रिकेट में आप देखते हैं बॉलिंग जो बॉलर करता है वो अपने शोल्डर को यहाँ से ही घुमा पाता है। तो इस जॉइंट का नाम क्या है? Ball and socket joint. आप क्रिकेट से भी याद रख सकते हैं कि बॉलर जो है वो बॉलिंग करता है तो बॉल एंड सॉकेट जॉइंट से ये आपका कंधे के जो जॉइंट है वो जुड़ा हुआ होता है। और एक और जुड़ा होता है कुल्हे की संधिया, कुल्हे का जो मतलब जॉइंट है वो आपका। तो इन दोनों को आपको याद रखना है। क्वेश्चन में पूछा जा सकता है कि कंधे या कुल्हे की जो जॉइंट है वो किस टाइप का जॉइंट होता है। ऑप्शन में अलग अलग आपको दिया जा सकता है, तो आपको याद रखना है बॉल एंड सॉकेट जॉइंट। उसके बाद एक है कोहनी की संधि या घुटने की संधि, ये होता है आपका हिंग जॉइंट। हिंग जॉइंट क्या होता है? ये जो जॉइंट है वो आपका दरवाजे के कब्जे की तरह होता है। अर्थात जैसे दरवाजे में क्या है कि एक साइड में ही वो मूव करता, उसी टाइप से हम आपका जो घुटना है या कोहनी है ये सारे भी एक साइड में ही मूव करते हैं। आप, आप अपने हैंड को उठा के देख सकते हैं, ये आपका एक साइड में ही अपर साइड में जाएगा, इसका यहाँ से जो जॉइंट है ये आपका अपर साइड में ही जाएगा, ठीक है। तो एक साइड में ही ये जॉइंट जाता है। अगला है आपका घुराग संधि या पाइवोटल जॉइंट, इसे किलदार संधि भी बोलते हैं, पाइवोट जॉइंट्स भी बोलते हैं। तो इस जॉइंट में होता क्या है कि ये जो है आपका आगे और पीछे और दाएं बाएं घुमा सकते हैं इस जॉइंट को। जैसे आप अपने सिर को आप आगे पीछे या दाएं बाएं घुमाते हो तो वो जो जुड़ा हुआ होता है वो आपका घुराग्र संधि के द्वारा ही जुड़ा होता है। जिस तरीके से कील जुड़ा होता है ना, उसी टाइप से ये उस टाइप का कुछ जुड़ा हुआ होता है, इसलिए इसे कीलदार जॉइंट भी बोला जाता है। तो ध्यान रखना है, गर्दन तथा सिर को जो जोड़ने वाली जॉइंट है उसे घुराग्र जॉइंट कहते हैं। और ये घुराग्र जॉइंट का दूसरा नाम जो है किलदार जॉइंट भी है या पाइवोट जॉइंट भी बोला जाता है, पाइवोटल जॉइंट। अगला है आपका इमूवेबल जॉइंट। इमूवेबल जॉइंट क्या है, आप देख सकते हैं अलग-अलग इमेज में भी कि यहाँ पे आप देख सकते हैं कि ये अलग-अलग टाइप के जो बोन है उनसे ये जुड़े हुए होते हैं, ठीक है। अलग-अलग यहाँ पे आपको जॉइंट दिख रहा होगा, लेकिन ये जॉइंट क्या है, ये फिक्स होता, ये आपका मूव नहीं करता। जैसे जो खोपड़ी है, खोपड़ी के जो है वो अलग-अलग बोन से जुड़े हुए होते हैं, लेकिन उन जुड़े होने के बावजूद ये मूव नहीं करते, ये स्थिर बने होते हैं। उसी टाइप से हमारा जो ऊपर का जबड़ा है, ये ऊपर का जबड़ा भी जो है मनुष्य का, वो भी मूव नहीं करता। तो इन दोनों एग्जाम्पल को याद रखें, यहाँ से क्वेश्चन पूछे जाते हैं कि निम्नलिखित में कौन सा जो है वो अचल संधि का उदाहरण है। तो आपको याद रखना है खोपड़ी और ऊपरी जबड़े, ये दोनों जो है आपका अचल संधि का उदाहरण है। और इन दोनों में वही होता है कि ये दोनों जो है अस्थियाँ हिलती नहीं है, ठीक है, ज्वाइंट तो होता है लेकिन ये हिलते नहीं है। इसके बाद हम लोग देखते हैं रीढ़ की हड्डी के बारे में। तो रीढ़ का हड्डी इसे अलग अलग नाम से भी जानते हैं, मेरुदंड के नाम से जानते हैं, वर्टेबल कॉलम हो गया, बैकबोन हो गया, स्पाइन हो गया, ये अलग अलग नाम से जाना जाता है। और ये होता कहाँ पे है, तो ये आपका जो पीठ की हड्डी है उसी का एक समूह होता है और ये ब्रेन से लेके नीचे का जो गुर्दा है उन दोनों को कनेक्ट करने का कार्य करता है, ठीक है, इन दोनों को कनेक्ट करने का कार्य ये करता है। इसमें क्या है कि लगभग तैंतीस हड्डियां इसमें पाई जाती है, हड्डियां नहीं एक केसु रुक बोल सकते हैं, वर्टेबल वो इसमें होता है। यहाँ पे आप देख सकते हैं बताया हुआ है कि अनेक छोटी छोटी हड्डियां जो है इस से बना होता है और इन छोटी छोटी हड्डियों को क्या बोलते हैं, अस्थियों को क्या बोलते हैं, कशेरुक कहते हैं। और ऐसे जो है थर्टी थ्री कशेरुक जो है इन स्पाइनल में पाए जाते हैं और इसी स्पाइनल में जो है एक आपका स्पाइनल कॉर्ड पाया जाता है, ठीक है। स्पाइनल कॉर्ड करता क्या है, तो आपका जो भी संवेग होता है, मतलब जो इंफॉर्मेशन है उसे पहुंचाने का काम जो है वो स्पाइनल कॉर्ड के द्वारा किया जाता है। उसके बाद बात करते हैं रिब्स की, अर्थात पंजड़ी की। पंजड़ी ये भी जो है हमारे बॉडी में काफ़ी महत्वपूर्ण होता है क्योंकि जो हमारा मेन बॉडी पार्ट है ना बहुत सारे, वो इसी के अंदर जो है सुरक्षित होता है। इन पिंजड़ों में ही जो पसली पिंजड़ है इसी में जो है उन्हें सुरक्षा प्रदान किया जाता है। जैसे आपका हो गया हृदय, फेफड़ा, श्वास नली, ग्रास नली, थाइमस ग्लैंड, ये सारे जो है वो इसी के अंदर होते हैं और इसी में को वो सुरक्षा प्रदान करने का कार्य करता है आपका पसली। तो ये भी काफ़ी इंपॉर्टेंट हो जाता है। और ये होता कहाँ पे है, तो ये जो है आपका पीठ से होते हुए रीढ़ अर्थात मेरुदंड मेरुदंड तक चली जाती है और इस टाइप से ये रहता है। ये बोला जाता है काफ़ी मतलब मजबूत होता है और लचीला टाइप का भी होता है, ठीक है। और इसी इसमें जो टोटल जो हड्डियों की संख्या होती है, मतलब बारह जोड़ी बोला जाता है कि इसमें बारह जोड़े होते हैं और चौबीस पसलियाँ होती है। ये जो पसलियाँ हैं ये इनकी संख्या जो है टोटल चौबीस होती है। और ये भी एग्जाम में पूछा जाता है कि पसलियों में कितनी जो मतलब जो पसलियाँ हैं, रिब्स हैं, उसमें कितनी जोड़े हड्डियाँ होती हैं, तो बारह जोड़े हड्डियाँ होती हैं, अर्थात चौबीस हड्डियाँ होती हैं। अच्छा, एक चीज़ आप यहाँ देख सकते हैं, ये बाकी जो चीज़ें हैं ये ओपन है, ठीक है, और यहाँ पे सब आके ज्वाइंट हो रहा है। तो ये जो पोर्शन है ना, इस पोर्शन को बोला जाता है उरास्थि, ठीक है। उरास्थि अर्थात स्टर्नम नाम से भी इसे जाना जाता है। और ये करता क्या है, तो ये पसलियों को आपस में जोड़ने का काम करता है, अर्थात ये सारे जो पसली की हड्डियां हैं इन्हें जोड़ने का काम कौन करता है, तो उरास्थि के द्वारा ये जोड़ा जाता है, अर्थात स्टर्नम के द्वारा। तो इन्हें आप याद रखें।
अब बात करते हैं कि अलग अलग इन सब के अलावा जो है कुछ और भी ज्वाइंट होते हैं जो इम्पोर्टेंट है। जैसे आपका कंधे की जो अस्थियाँ हैं, जैसे देखो मनुष्य को बोला जाता है कि वो जो एक चारपाया जानवर भी है, ठीक है, चार पैर वाला है, और इसकी जो हाथ है उसे भी जो है वो पैर के कैटेगरी में काउंट कर लिया जाता है साइंटिफिक रूप से। तो जो आपका कंधे की जो पार्ट है उसे बोला जाता है अग्रपाद, ठीक है। जो हाथ है हमारा वो होता है अग्रपाद, और ये हाथ हमारा जुड़ा हुआ कहाँ रहता है, तो ये जुड़ा होता है कंधे की अस्थियों से, और उसे बोला जाता है अंश अस्थियाँ, ठीक है। इसे इंग्लिश में पेक्टोरल ग्रिडल भी बोला जाता है। तो यहाँ पे ये जुड़ी हुई होती हैं। और वहीं जो आपका लेग है, लेग जो जुड़ा होता है वो होता है श्रेणी अस्थियाँ से, ठीक है, और इसे बोला जाता है पेल्विक गिर्डल। तो इन दोनों से जो है वो हमारा जुड़ा होता है अग्रपाद और पश्चपाद, इसे आप पश्चपाद भी बोला जाता है, ठीक है। तो ये आप ध्यान रखिएगा, पूछा जा सकता है कि जो अग्रपाद है वो किससे जुड़ा होता है। और ये जो जुड़ा होता है ना अग्रपाद, हम लोगों ने पहले देखा था कि जो शोल्डर और एल्बो को जोड़ने वाला बोन है वो हमारा ह्यूमरस होता है। तो ह्यूमरस के द्वारा ये जुड़ा हुआ होता है, और ये जुड़ा होता है फीमर के द्वारा, फीमर के द्वारा। आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है मतलब लेग जो है इस टाइप से जुड़ा हुआ होता है, और ये फीमर वाला पोर्शन होता है लेग का। और इसके बारे में बोला जा रहा है कि कमर की ये अस्थियाँ जो होती है वो क्या करता है कि आमाशय के नीचे पाए जाने वाले जो भी अंग हैं उन्हें सुरक्षा प्रदान करते हैं, ठीक है। इसके अलावा जो है औरत या फिर जो भी महिलाएं होती हैं उनमें जो है माता के गर्भ में जो पल रहे शिशु हैं उन्हें भी वो स्थिरता प्रदान करने का कार्य करता है। कौन? तो श्रेणी अस्थियाँ ये जो है वो गर्भ में पल रहे बच्चे को स्थिरता प्रदान करने का कार्य करता है। तो ये सारे फैक्ट भी याद रखिएगा। उम्मीद है कि आपको समझ में आ रहा होगा। आगे जो है वो है कार्टिलेज। कार्टिलेज क्या होता है? देखिए जो भी हमारा नाक, कान ये सब जो बना होता है वो होता है कार्टिलेज का। आप देख सकते हैं बाकी हड्डियों की तुलना में ये काफ़ी सॉफ्ट होते हैं, लचीले होते हैं, लेकिन ये जो है मांसपेशियों से भी काफ़ी कठोर होता है। लचीला है लेकिन कठोर होता है। और ये क्या है कि एक तरीके के कनेक्टिंग टिश्यू है, मतलब संयोजी ऊतक है। जैसे आपका ब्लड है, ब्लड क्या है, ब्लड भी आपका एक संयोजी ऊतक है और वो जोड़ने का काम करता है। तो ये भी जो है एक संयोजी ऊतक के रूप में होता है, ठीक है। इसके अलावा फिर एक होता है लिगामेंट। लिगामेंट लिगामेंट क्या करता है, ये एक रेशेदार होता है और इसका मेन जो काम है वो होता है दो हड्डियों को जोड़ने का काम, ठीक है, तो हड्डियों को जो जोड़ने का काम करता है वो आपका लिगामेंट करता है। और वहीं अगर ये हड एक हड्डी है, एक बोन है और दूसरा मसल्स है, तो उन बोन और मसल्स को जोड़ने का जो काम है वो आपका टेंडन करेगा। तो इसे आप ध्यान रखें, जो लिगामेंट होता है इसे बोला जाता है आपका स्नायु बंधन, ठीक है। और ये जो है रेशेदार होता है, संयोजी ऊतक है, और ये बोन को जोड़ने का काम करता है। बोन टू बोन जो है जोड़ने का काम आपका लिगामेंट करेगा, और बोन टू मसल ये जोड़ने का काम जो है आपका टेंडन या कंदरा कर सकता है। आपको दोनों नाम याद रखने होंगे, हिंदी में भी और इंग्लिश में भी, ठीक है। लिगामेंट का नाम क्या होता है? स्नायु बंधन। तो यहाँ से एक क्वेश्चन आपका बन सकता है कि कान की हड्डी या नाक की हड्डी ये सारे किस चीज़ के बने होते हैं, तो ये आपके उपास्थि या कार्टिलेज के बने होते हैं। आगे बताया गया है कि मनुष्य में गति किस प्रकार होती है। अभी तक हम लोगों ने अलग अलग पार्ट देख लिया कि ज्वाइंट देख लिया, अब वहाँ पे समझाने में आपको आसानी हो इसलिए इसे बाद में बताया गया कि मनुष्य में गति अब किस तरीके का होता है। देखिए, मांसपेशियाँ जो होती है, जो हड्डी के ऊपर मांसपेशियाँ लगी हुई होती हैं, इन मांसपेशियों में क्या है कि जब संकुचन होता है तो ये जो बोन है, बोन में भी बोन का जो ज्वाइंट है वहाँ पे झुकाव उत्पन्न होता है, ठीक है। और जब वो झुकाव उत्पन्न होगा तब वो मूव करेंगी, और जैसे ही वो जब मांसपेशियां शिथिल होती है तो ये बोन जो है वापस अपने स्थान पे आ जाते हैं, इस तरीके से वापस वो आ जाते हैं। तो इस तरीके से मांसपेशियों में मतलब आपका संकुचन और शिथिलता के कारण जो है वो शरीर में हलचल अर्थात गति होता है। तो आपको पूछा जा सकता है कि मनुष्य में जो गति है, शारीरिक गति है, वो किस प्रकार होती है, तो उसमें मांसपेशी और अस्थियाँ इन दोनों के सहारे ही हमारे शरीर में गति होती है। तो इन चीज़ों को आप ध्यान में रखें। अब आगे जो बताया गया है वो आपका बताया है जंतु के बारे में कि जंतु जो है वो किस टाइप से गति करते हैं। जैसे पहला केचुए के बारे में बताया गया है कि केचुए में गति कैसा होता है। तो देखिए, केचुआ में है वो क्या है कि उसमें बोन होते ही नहीं है, उसमें अस्थियाँ नहीं होती है और उसमें सिर्फ पेशियाँ होती है, मांसपेशियाँ होती है, और उसी में वो संकुचन और शिथिलता के कारण आगे बढ़ते हैं। लेकिन ये आगे कैसे बढ़ते हैं, तो ये जो केचुए होते हैं इनमें छोटे छोटे इनके शरीर पे बाल होता है और इन बाल को बोला जाता है सुख। क्या करते हैं कि ये सुख के सहारे जो है वो ज़मीन को पकड़ लेते हैं, ठीक है, ये ज़मीन को पकड़ लेते हैं और फिर एक फोर्स लगाकर जब ये संकुचन करते हैं तो इनका पूरा बॉडी जो है वो आगे हो जाता है और फिर शिथिलता के कारण से ये जो है थोड़ा रिलैक्स करके फिर आगे की ओर मूव करते हैं। तो इस तरीके से संकुचन और शिथिल करके अपनी मांसपेशियों को ये आगे की ओर बढ़ते हैं। यहाँ पे याद रखने वाली ये बात है कि ये जो केचुए के शरीर है वो उनके ऊपर जो बाल है उसे बोला जाता है सुख, और उसी को पकड़कर उसी के सहारे वो मिट्टी को पकड़कर वो आगे बढ़ते हैं। केचुए के बारे में बोला जाता है कि ये मिट्टी को खाता है, ठीक है, और ये मिट्टी जब खाता है तो उसे भुरभुरा बना देता है, और भुरभुरा बनने के कारण क्या होता है कि उसमें वायु का प्रवेश आसानी से हो जाता है और वो मिट्टी जो उर्वरक उर्वर हो जाती है। इसलिए केचुए को जो है वो बोला जाता है किसान का मित्र, ठीक है, किसान का सलाह, वो प्राकृतिक मित्र भी इसे बोला जाता है केचुआ को, तो ये भी आप ध्यान रखिएगा। आगे है घोंघा या स्नेल। अब इसमें किस टाइप से मूवमेंट होता है, तो देखिए इसका जो शरीर बना होता है वो कवच का बना होता है, लेकिन ये अलग होता है, मतलब कठोर तो होता ही है लेकिन इसमें कोई आपका बोन नहीं होता, ये कुछ अलग टाइप का कैल्शियम वगैरह का बना होता है और ना ही इसमें कोई ज्वाइंट होता है। तो ये तीनों फैक्ट आपको ध्यान रखना है कि ये इसका जो कठोर पार्ट बना होता है वो उसे कवच कहते हैं और ये इसमें कोई अलग टाइप का बोन होता है या कवच अस्थि से भिन्न होता है, ठीक है, और इसमें कोई ज्वाइंट भी नहीं होता। तो ये मूव कैसे करते हैं, तो ये इनका जो मांसल संरचना है उस संरचना के द्वारा ही जो है ये आगे बढ़ते हैं, जिसे पाद कहा जाता है, अर्थात ये पाद मांसल के सहारे आगे बढ़ने का कार्य करते हैं। और जब इन्हें कोई टच करता है तो ये अपनी पूरे बॉडी को इनका जो कवच है उसी में ये छिपा लेते हैं और अर्थात कवच जो है इन्हें सुरक्षा प्रदान करने का भी कार्य करता है। आगे तिलचट्टे के बारे में बताया गया है, तो तिलचट्टा जो है इसका दो तीन, इसके बारे में दो तीन फैक्ट आप जान लीजिए। आपको याद होगा फिफ्थ क्लास का जो मैंने वीडियो बनाया था उसमें बताया था कि कौन जो है वो रात्रि में जो है वो भोजन के लिए निकलते हैं। तो तिलचट्टा के बारे में बोला जाता है कि ये रात्रिचर प्राणी है और रात्रि में भोजन के लिए निकलता है और ये रहता कहाँ है, तो ये अंधेरे में और नमी वाले स्थान पे रहता है, ठीक है। ज़्यादातर देखा जाता है ये झुंड में रहना पसंद करता है और इनमें जो खासियत है कि ये ज़मीन पे भी चल सकते हैं, दीवार पे भी चढ़ सकते हैं और हवा में भी उड़ सकते हैं। इनमें जो पैरों की संख्या है वो तीन जोड़े पैर होते हैं और ये एग्जाम में पूछा जाता है कि जो तिलचट्टा है उनमें पैरों की संख्या कितना होता है, तो तीन जोड़े पैर जो है इनमें पाए जाते हैं तिलचट्टा में, ये ध्यान में रखिए। और फिर दो पंख भी इनमें पाया जाता है। फिर यहाँ एक और चीज़ बताया गया है कि इनका जो शरीर है वो कठोर बाह्य कंकाल से ढका होता है और ये कंकाल जो है कई खंडों में बटे होते हैं। लेकिन मेनली जो याद रखने वाली चीज़ है कि, कि जो तिलचट्टा है वो आपका तीन जोड़ा होता है और ये रात्रि में जो है वो भोजन के लिए निकलते हैं और अंधेरे और नमी वाले स्थान में रहते हैं। फिर बताया गया पक्षी के बारे में। पक्षी के बारे में ये बताया गया है कि इनका जो शरीर है वो हल्का इसलिए होता है क्योंकि इनकी जो हड्डियां हैं वो अंदर से खोखली होती है, ठीक है। और इनमें क्या है कि ये वायु भरा होता है, वायु प्रकोष्ठ जो है इनमें भरा होता है, जिसके कारण ये हल्के होते हैं और ये उड़ान भरने में भी इनकी सहायता करते हैं। लेकिन हल्के होने के बावजूद ये जो है ना काफ़ी मजबूत भी होते हैं, ठीक है। और इनका जो अग्रपाद की हड्डियां हैं, अस्थियां रूपांतरित होकर इनका डैने के रूप में चेंज हो जाती है। तो आपसे एग्जाम में पूछा जा सकता है कि निम्नलिखित में किस जीव का जो हड्डी है, अस्थि है, वो खोखला होता है। तो आपको ध्यान रखना है कि जो पक्षियों की हड्डियां होती हैं वो खोखले होते हैं।
आगे बताया गया मछली मछली के बारे में। मछली का जो शरीर है वो क्या होता है कि वो फिन इसकी चारों ओर होता है। चारों ओर मतलब आगे और पीछे ये जो है फिन लगे होते हैं और इन अगले और पिछले फिन के सहारे ही जो है ये तैरने का कार्य करते हैं, ठीक है। इन्हीं में ये क्या करते हैं, संकुचन और शिथिलन के द्वारा ये आगे बढ़ते हैं और जो लहर है उन्हें तरंग गति के दिशा में ये आगे बढ़ने में इनको हेल्प करता है। इस इसके अलावा क्या है कि इनका जो एक स्पेशल स्ट्रक्चर है, धारा रेखीय जो इनका शरीर होता है, वो भी इनको आगे मूव करने में हेल्प करता है। तो बस आपको इतना याद रखना है कि इन जो मछली होती है उनमें मूवमेंट करने के लिए इनमें जो है वो फिन होता है या पक्ष भी उसे बोला जाता है। आगे है सर्प। सर्प के बारे में बताया गया है कि इसमें जो है इनका जो मेरुदंड होता है, स्पाइनल जो होता है इनका, वो लंबा होता है और काफ़ी लचीला होता है। इसी के कारण ये जो है वो आपका ब्लैक में स्पाइरल में मूव कर पाते हैं। इनमें बहुत सारी अस्थियां जो है इनसे जुड़ी पेशियां वो शरीर को आगे बढ़ाने का काम करती है, ठीक है। तो याद रखना है कि सर्प क्या है कि वो एक आंतरक्रम में वलय बनाते हुए भूमि पर बलाकार गति से आगे बढ़ता है, स्पाइरल रूप में ये आगे बढ़ने का काम करता है। अब अभी तक हम लोगों ने जो जो पढ़ा उसी को जो है एक रिकैप के रूप में यहाँ बताया गया है कि अस्थि और उपास्थि से जो है वो मानव कंकाल बने होते हैं और ये क्या होता है कि एक शरीर का पिंजर बनाते हैं, मतलब एक जो बेसिक स्ट्रक्चर है वो बनाने का काम करते हैं, आकृति देने का काम करते हैं, जो कि हमें क्या करता है, चलने में सहायता करता है और आंतरिक अंगों की सुरक्षा प्रदान करता है। इसके अलावा जो है मानव कंकाल, खोपड़ी, मेरुदंड, पसलियाँ, कंधे, श्रृंखला, ये सारे जो है कंकाल के ही पार्ट हैं, अर्थात इससे बने होते हैं। आगे बोला जा रहा है पेशियों के जोड़े के एकांतर क्रम में सिकुड़ने और फैलने से अस्थियां गति करती है। अभी हम लोगों ने ये पढ़ा था, ये सर्प में भी होता है और मानव में भी होता है कि जो मानव का पेशी है अगर वो संकुचित होता है तो हम लोग का जो बोन है वो आगे मूव करता है और जब वो शिथिल होता है तो वो वापस अपने पहले वाले स्थान पे आ जाता है, ठीक है। फिर इसमें बताया गया है कि जो बोन का ज्वाइंट है वो अलग अलग प्रकार के होते हैं और ये जो उनका टाइप है उनके प्रकृति और गति की दिशा पर निर्भर करता है, जो हम लोगों ने यहाँ पे देख लिया था। आगे बताया गया कि पक्षियों की जो दृढ़ पेशियाँ होती है वो हल्की होती है, जिसके जो उनको उड़ान भरने में सहायता प्रदान करता है। वहीं सर्प के बारे में बताया गया है कि ये ब्लैक कार गति करते हैं और ये भी जो है वो पेशियों में एकांतर क्रम में जो संकुचन और शिथिलन होता है उसके कारण ये आगे बढ़ते हैं। फिर तिलचट्टे के बारे में बोला गया है कि इनका शरीर पे जो है एक कठोर आवरण से ढका होता है जो बाह्य कंकाल बनाता है और इनमें तीन जोड़ी पैर और दो जोड़ी पंखे होती है। और इन दोनों फैक्ट को आप ध्यान रखिएगा कि तिलचट्टे में तीन जोड़ी पैर और दो जोड़ी पंखे होती हैं।
फिर बताया गया है केचुए के बारे में कि केचुआ भी जो है अपने वो जो मांस होते हैं, मांस नहीं, आपका जो सूख होता है, उसका बाल होता है, केचुए के शरीर पे जो बाल होता है उसकी सहायता से ये शिथिलन और संकुचन के द्वारा आगे बढ़ता है, ठीक है। फिर घोंघा के बारे में बताया गया, स्नेल के बारे में कि ये अपने पेशीय पाद की सहायता से आगे बढ़ते हैं। तो अब इसी से रिलेटेड जो क्वेश्चन है उसे हम लोग देख लेते हैं। बताया यह गया है कि शरीर का अंग जहाँ से मुड़ता है उसे क्या कहते हैं। ऑप्शन है संधि, जोड़, एक या दो या इनमें से कोई नहीं। तो आपको मालूम होगा कि शरीर का अंग जहाँ से मुड़ता है उसे संधि भी कहते हैं और जोड़ भी कहते हैं, अर्थात इसका आंसर जो है ऑप्शन सी हो जाएगा। शरीर की अस्थियों को ढांचा कहलाता है, तो ये कहलाता है कंकाल तंत्र। ऊपरी जबड़े एवं खोपड़ी की संधि होती है, चल संधि, अचल संधि, कब्जा संधि या घुराग्र संधि। तो ये आपको मालूम होगा कि ऊपरी जबड़े और कपाल की जो संधि होती है वो होता है आपका अचल संधि, ठीक है। और इसका जो है ये काफ़ी पूछा भी जाता है ऊपरी जबड़े और खोपड़ी के बारे में। ऐसे ज्वाइंट तो इसमें काफ़ी होते हैं लेकिन ये ज्वाइंट जो है वो मूव नहीं करते। आगे पूछा जा रहा है निम्न में किस जीव की अस्थियाँ खोखली है किंतु मजबूत होती है, मनुष्य, पक्षी, मांसाहार जानवर या मछली। तो हम लोगों ने डिस्कस किया था कि पक्षी की जो बोन होते हैं वो खोखले होते हैं। कौन सा जीव मिट्टी खाता है, सांप, केचुआ, मछली या छिपकली। तो केचुआ जो है वो मिट्टी खाता है और फिर उसे भुरभुरा बना देता है जो कि फर्टिलाइज हो जाता है और उसके कारण ये जो है किसानों को काफ़ी हेल्प करता है। आगे पूछा जा रहा है अस्थियों को सं, की संधियां शरीर की डॉट में सहायता करती है। तो जो अस्थियों की ज्वाइंट होते हैं वो शरीर को गति पर करने में सहायता प्रदान करते हैं। अस्थियां और उपास्थियां संयुक्त रूप से शरीर का क्या बनाती हैं, तो ये बनाता है आपका कंकाल तंत्र। कंकाल तंत्र दो नंबर का ये हो जाएगा। फिर आगे पूछा गया कोहनी की अस्थियां किससे जुड़ी होती है, तो कोहनी की जो अस्थियां होती है वो आपका कब्जा अस्थियां होती है, मतलब जो एक साइड में ही मूव करती है। आगे पूछा गया गति करते समय किसके संकुचन से अस्थियां खिंचती है, तो जो मांसपेशियां हैं उनके संकुचन से ही अस्थियां खिंचती है। अगर ओवरऑल हम लोग इस पूरे चैप्टर का क्रक्स देखें तो एक चीज़ ये है कि जहाँ भी मूवमेंट हो रहा है वहाँ पे मांसपेशियों का अहम योगदान है, चाहे वो मानव में हो या जंतु में हो। अब इसी से रिलेटेड कुछ और क्वेश्चन है, जैसे पूछा गया है कि एक वयस्क मानव शरीर में कितनी हड्डियाँ होती है, 312, 206, 208 या 300। तो इसका सही आंसर हो जाएगा 206। यहाँ ध्यान रखना है, पूछा गया वयस्क मानव के बारे में। अगर पूछा जाता नवजात शिशु में हड्डियों की संख्या कितनी होती है तो इसका आंसर हो जाएगा 300। मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती है, 8, 30, 32 या 34। तो इसका सही आंसर हो जाएगा तो इसका सही आंसर हो जाएगा 22। जो मनुष्य की खोपड़ी है उसमें हड्डियों की कुल, कुल संख्या है वो 22 होती है।
आगे मनुष्य के शरीर में पसलियों में कितने जोड़े होते हैं? बारह, दस, चौदह या ग्यारह। तो अभी हम लोगों ने देखा था कि बारह जोड़े जो है पसलियों में होते हैं। इसके अलावा है कि शरीर की सर्वाधिक प्रबल अस्थि कौन सी है? जांघ जबड़े में या भुजा में या गर्दन में? तो जबड़े की जो हड्डी है वो सबसे मजबूत हड्डी बोला जाता है, सॉरी जांघ का हड्डी जो है वो सबसे मजबूत बोला जाता है। देखो यहाँ पे होता क्या है कि जो जबड़ा है, जबड़े के बारे में बोला जाता है कि ये 280 केजी तक का वजन उठा सकता है और ये काफ़ी मजबूत होता है। वही जो जांघ है, अगर पूछा जाए सबसे लंबा, सबसे लंबा और मजबूत हड्डी कौन सी है हमारे शरीर में, लंबा और मजबूत, तब वहाँ पे हो जाएगा कि जांघ जो है वो सबसे लंबा और मजबूत, जांघ का जो हड्डी है वो सबसे लंबा और मजबूत होगा। लेकिन यहाँ पे पूछा क्या गया है कि शरीर का सर्वाधिक प्रबल अस्थि, तो वैसे में इसका सही आंसर जो है वो जबड़े का हड्डी ही होगा, ठीक है। और वो भी आपको ध्यान रखना है कि जो जांघ की हड्डी होती है वो होती है फीमर, सबसे ज़्यादा मजबूत जो है और लंबा वो फीमर होता है। उसी टाइप से एक यहाँ पे और चीज़ था कि मनुष्य की खोपड़ी में कितनी अस्थियाँ होती है। तो देखो खोपड़ी दो भाग में बटा होता है, एक को बोला जाता है कपाल और दूसरा जो है आपका चेहरा, ये दोनों जो है वो खोपड़ी के अंतर्गत आता है। तो कपाल में जो हड्डियों की संख्या वो होती है वो होती है आठ, और जो चेहरा है उसमें हड्डियों की संख्या होती है चौदह। तो अगर पूछा जाए खोपड़ी में हड्डियों की संख्या कितनी है तो आठ और चौदह दोनों को आप मिक्स कर दो तो ये हो जाएगा ट्वेंटी टू। तो इसका सही आंसर होता है ट्वेंटी टू। लेकिन चूंकि यहाँ पे ऑप्शन में नहीं है तो यहाँ पे ऑप्शन ए को भी माना जा सकता है कि हाँ मनुष्य की खोपड़ी में हड्डियों की संख्या आठ होती है। अगर सिर्फ कपाल की बात करें तो वो ऑप्शन के अकॉर्डिंग, ऐसे इसका सही आंसर जो है वो ट्वेंटी टू होगा। अगला पूछा जा रहा है मानव शरीर के किस भाग में सबसे छोटी हड्डी होती है? तो सबसे छोटी हड्डी जो है वो कान में होती है, स्टेपस, स्टेपस जो है हड्डी वो मनुष्य के कान में होती है और सबसे छो, छोटी माना जाता है। आगे मानव शरीर की सबसे लंबी हड्डी है, ऑप्शन है स्टेपस, फिबुलर और टिबिया या फीमर। तो फीमर जो है सबसे लंबी हड्डी होती है और सबसे मजबूत होती है। निम्नलिखित में कौन मानव के पैर की हड्डी नहीं है? तो देखो टिबिया है, फीमर है, फिबुला है। ह्यूमरस जो है वो आपका एल्बो और कोहनी के बीच का हड्डी होता है, हाथ का होता है। ह्यूमरस अस्थि कहाँ स्थित होता है? तो ये ऊपरी भुजा में होता है। मानव शरीर में सबसे बड़ी हड्डी कौन सी है? तो ये आपका जांघ की हड्डी होगा। टिबिया नामक हड्डी किसमें पाई जाती है? तो ये जो है आपका लेग में पाया जाता है। निम्नलिखित में कौन सी हड्डी मानव कान का भाग नहीं है? इनका स्टेपिस, फीमर या मिलियस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा फीमर। फीमर जो है वो मानव कान का भाग नहीं है।
आगे वृद्धावस्था में मनुष्य की हड्डियों में क्यों कमज़ोर हो जाती है? तो देखो कैल्शियम की कमी के कारण जो ये मनुष्य की हड्डियाँ जो है कमज़ोर हो जाती है। अस्थि में कौन सा लवण सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है? तो कैल्शियम फॉस्फेट जो है वो सर्वाधिक मात्रा में पाया जाता है। अस्थियों और पेशियों को आपस में जोड़ने जोड़ता है, कौन जोड़ता है? तो ये आपको बताया गया था कि जो बोन है, बोन और मसल को जो जोड़ने का काम करता है वो आपका टेंडन करता है। तो बीएमटी आप याद रख सकते हैं, बोन और मसल को जोड़ने का काम टेंडन करता है और इसे हिंदी में कंदरा भी बोलते हैं। आगे पूछा जा रहा है लिंगामेंट का कार्य क्या है? तो लिंगामेंट जो है वो बोन बोन को जोड़ता है, ये हड्डियों को जोड़ने का काम करता है। आगे पूछा गया नाक की हड्डी होती है लिंगामेंट, उपास्थि, उरास्थि या टेंडन? तो इसका सही आंसर हो जाएगा उपास्थि, कार्टिलेज। नाक की जो हड्डी होती है वो कार्टिलेज होती है। तो ये सारे क्वेश्चन जो है इससे रिलेटेड थे। उम्मीद है आपको ये वीडियो अच्छा लगा होगा और अगर अच्छा लगा तो होगा तो इसे आप लाइक करें, अपने दोस्तों को भी शेयर करें और अभी तक आपने चैनल सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब कर लें। Thank you.